নমস্কার, কেমন আছেন সবাই? আজকে Sonubabu Vlogs সবাইকে স্বাগত জানাই। नया साल की गिफ्ट मिला है हस्बैंड की तरफ से मुझे ये PRESTIGE का WAFFLE MAKER। मुझे बहुत दिन से चाहिए था तो पता नहीं चला, उन्होंने मेरे लिए ऑर्डर कर दिया और आज ही आया है, इसीलिए आप लोगों से थोड़ा शेयर करती हूँ। मेरे को थोड़ा डर लग रहा था क्योंकि इससे पहले मैं खुद ही ऑर्डर की थी तो अच्छा नहीं आया था और उसका शायद कोई वायरिंग का डिस्टर्ब था। आज का देखते हैं। तो मैं ये डेढ़ कप पैनकेक पाउडर जो है वो ले ली, और नहीं तो जो हम केक बनाते वैसे सेम तरीके से, से हम बना सकते हैं, लेकिन आज मैं पैनकेक पाउडर से इस्तेमाल कर रही हूँ। और पहले ही मैं हाफ कप पानी इसमें ऐड कर दी और थोड़ा थोड़ा करके अभी पानी ऐड करेंगे। फिर से हाफ कप पानी में भर ली। अभी थोड़ा थोड़ा करके मिक्सर को अच्छे से मिक्स करेंगे, एक स्मूथ बैटर बनाएंगे। एक साथ ज़्यादा पानी देने से क्या है, लम्स हो जाने के डर है, इसीलिए थोड़ा थोड़ा करके मैं पानी डालते जाऊंगी और अच्छे एक स्मूथ बैटर बनाना है। और बीच बीच में थोड़ा थोड़ा करके मैं पानी मिलाते जाऊंगी जब तक हमें चाहिए कि ज़रूरत है कि ये रिबन की जैसे ना गिरे, तब तक मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाते जाऊंगी। करीब करीब हमारा बैटर तैयार हो गया, लेकिन अभी भी पानी चाहिए। देख लीजिए हमारा करीब बैटर तैयार है और थोड़ा सा मैं एक चम्मच जितना पानी मिलाई और फिर पता चलेगा कि हमारा बैटर कितना तैयार है। देख लीजिए रिबन के जैसे बैटर गिर रहा है, मतलब ये बैटर तैयार हो चुका है। अभी दो चम्मच ऑयल में पहले से ही डाल दी थी, रिफाइंड ऑयल। आप बटर भी डाल सकते हो, तो मैंने रिफाइंड ऑयल यूज़ की और उसके बाद थोड़ा सा घुमा ली। अभी ये नॉन स्टिकी है, लेकिन थोड़ा सा ऑयल ब्रश करने के लिए लिखा हुआ था, इसलिए मैंने ऑयल थोड़ा सा ही ब्रश की। और ये बहुत ही गर्म हो चुका है, तो इसमें टच करने से हाथ जल जाएगा, इतना गर्म है। और ये है इसका PRESTIGE का WAFFLE MAKER का लॉकिंग सिस्टम, और बहुत ही जल्दी बन के रेडी हो जाता है एक मिनट के अंदर। लेकिन बीच में धुआं देख के हम लोग थोड़ा डर गए थे, खोल के देखा नहीं, ये अभी भी पका नहीं सही से। और देख लीजिए कितना सुंदर वाफेल बन के रेडी है। फिर हाथ से नहीं उठा सकते और कोई स्टील का चम्मच वगैरह नहीं यूज़ कर सकते, तो लकड़ी का चम्मच ही आपको स्पैचुला यूज़ करना है। तो इसीलिए मैं लकड़ी का दो और चम्मच से ही इसको निकाल दी। और अभी दूसरा बैच बनाने के लिए बैटर में डाल रही हूँ। बैटर जहाँ तक पहुँचेंगे तब वहीं तक इसका डिज़ाइन बन के रेडी होगा, कम नहीं पहुँचेंगे तो वैसे ही बनेगा। देख लीजिए एक मिनट के अंदर फिर से इंडिकेटर दिखा रहा है कि ये बन के रेडी है। तो एक मिनट हो जाने के बाद भी मैं दस सेकंड और इंतज़ार की कि ये सुनहरा या गोल्डन कलर आ जाए, इसलिए, और आ चुका है। लेकिन उससे ज़्यादा अगर इंतज़ार करूँगी तो ये एकदम जल जाएगा। और देख लीजिए कितना सुंदर कलर आ चुका है। अभी मैं इसमें जो हनी है थोड़ा इसमें और, और अभी चॉकलेट का सिरप भी गार्निशिंग कर रहा हूँ। और इसके बाद आप चाहे तो ड्राई फ्रूट्स, स्ट्रॉबेरी, नहीं तो जो भी आपको फ्रूट इसमें दे के बच्चों को देना है आप दे सकते हो। मैं आज बनाना से दे दी और बच्चों को बहुत ही पसंद आया।